हेलो एवरीवन, कैसे आप सब? मैं पूनम स्वागत करती हूँ आपका let's vlog with Poonam में। आज मैं शेयर कर रही हूँ आप सबके साथ गणेश चतुर्थी स्पेशल गेहूं के आटे के लड्डू, जिसे हम मलाई के साथ बनाएंगे और ये घर पर मिलने वाले सामान से ही बड़े आसानी से बनकर तैयार होंगे। तो चलिए बनाते हैं। लड्डू बनाने के लिए सबसे पहले हमें यहाँ पर एक कटोरी भर करके गेहूं का आटा लेना है। इसे हमें ड्राई रोस्ट कर लेना है दो तीन मिनट के लिए। गैस की फ्लेम को हम यहाँ पर लो टू मीडियम रखेंगे और इसे लगातार इसी तरह से चलाते हुए पकाएंगे। दो तीन मिनट इसे लगातार चलाते हुए पकाने के बाद देखिए यहाँ का आटे से अच्छे से खुशबू आने लगी है। अब इसमें हम जो घी है ऐड करेंगे। यहाँ पर मैंने आधा कटोरी घी की ली है। इसे हम थोड़ा थोड़ा करके ही डालेंगे, एक बार में सारा घी नहीं डालना। यहाँ पर मैंने चार चम्मच भर करके, जो हमारी नॉर्मल चम्मच होती है घरों में, ये वाली चम्मच ली है और बचे हुए घी को हम बाद में यूज़ करेंगे। अब इसको लगातार घी के साथ अच्छे से हम मिक्स करेंगे। इसमें से सारे लम्स मिटा लेंगे। इसको हमें लगातार दो तीन मिनट के लिए इसी तरह से लगातार लो टू मीडियम पर चलाते हुए पकाना है, जब तक कि इससे अच्छी सी खुशबू आने ना लग जाए और अच्छे से कलर चेंज ना हो जाए। यहाँ पर देखिए आटे का जो कलर चेंज हो गया, ये अच्छे से भुन चुका है। अब इसमें हम आठ से दस जो काजू हैं, बादाम हैं, आठ से दस काजू लिए मैंने, आठ से दस बादाम लिए हैं। इनको मैंने इस तरह से काट लिया, इनको हम इसमें डाल देते हैं। सभी चीज़ों को हम अच्छे से आटे में मिक्स कर लेते हैं। अब यहाँ पर हम नारियल का बुरादा डालेंगे। ये मैंने चार चम्मच के करीब नारियल का बुरादा लिया है, ये भी इसमें डाल देते हैं और उसको भी हम अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। अगर आपके पास नारियल का बुरादा नहीं है तो आप इसकी जगह पे पका हुआ नारियल जो आता है उसको कद्दूकस कर लीजिए या फिर मिक्सी में ग्राइंड करके भी डाल सकते हैं। ये सारी चीज़ें अच्छे से मिक्स हो गई है। अब इसमें मैं यहाँ पर खरबूजे के बीज लिए मैंने दो चम्मच के करीब, वो भी इसमें डाल देती हूँ। ये सभी चीज़ों को आप एक साथ डालते रहिए और मिलाते रहिए। यहाँ पर देखिए खरबूजे के बीज लिए हैं। आप ड्राई फ्रूट आप अपने हिसाब से ले लीजिएगा, अगर आपके पास जो भी चीज़ें अवेलेबल हैं वो उसमें डाल दीजिए। अब ये चीज़ें मिक्स होने के बाद यहाँ पर मैंने आधा कटोरी भर करके मलाई ली है। अब मलाई को हम दो बार करके थोड़ा थोड़ा करके डालेंगे। यहाँ पर मैंने आधी मलाई को पहले डाल दिया, इसको हम अच्छे से मिक्स करेंगे। यहाँ पर गैस की फ्लेम को भी हमें बिल्कुल लो कर लेना है और बाकी की मलाई को भी हम इसमें डाल देते हैं और इसे भी हम लगातार इसी तरह से चलाते हुए पकाएंगे जब तक कि इससे सारा मॉइस्चर है जो ख़त्म ना हो जाए। देखिए यहाँ पर सारा मॉइस्चर ख़त्म हो गया है, जो आटा हमारा अच्छे से पककर तैयार हो गया है। और अब हम यहाँ पर गैस की फ्लेम को बंद कर देते हैं और इसे हम एक मिनट और लगातार इसी तरह से चलाएंगे, क्योंकि यहाँ पर जो हमारी कढ़ाई है अभी भी गर्म है। इसे हम अलग से एक बर्तन में निकाल लेते हैं। देखिए जो आटा हमारा, इसको हम थोड़ा ठंडा करेंगे क्योंकि ये अभी भी गर्म है बहुत ज़्यादा। और यहाँ पर मैंने चार पाँच इलायची को कूट के लिया है और इसे भी हम इसमें डाल देते, इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसे अच्छे से लगातार चलाएंगे ताकि ये जो हमारा मिक्सर है वो जल्दी से ठंडा हो जाए। और इसके बाद यहाँ पर मैंने आठ से दस किशमिश को काट के लिया है। आप ये ड्राई फ्रूट को आप अपने हिसाब से ले लीजिए, किशमिश का भी टेस्ट इसमें बहुत अच्छा आता है।
और अब इसमें हम मीठा ऐड करेंगे। यहाँ पर पिसी हुई चीनी लिए मैंने एक कटोरी से थोड़ा सा कम ही है, आप मीठा अपने हिसाब से डाल लीजिएगा, वरना तो ये परफेक्ट है एकदम से। इसको हम अच्छे से मिक्स करेंगे। यहाँ पर जो हमारा आटे का मिक्सचर था वो थोड़ा थोड़ा गर्म है अभी भी। अब इसको हम हल्के हल्के हाथों से इसी तरह से मिक्स कर लेंगे। जो ये मीठे की जो डलिया है उसको भी फोड़ लेंगे। यहाँ पर ये मैंने बूरा लिया है, अगर आपके पास बूरा नहीं है तो आप इसकी जगह पर चीनी लीजिए, उसको मिक्सी में पीस लीजिए। और बचा हुआ घी को भी यहाँ पर मैंने मेल्ट कर लिया था और इसमें ऐड कर दिया है। अभी भी ये मिक्सचर थोड़ा सा मुझे सूखा लग रहा है तो इसमें मैं एक से डेढ़ चम्मच जो है दूध की डाल लेती हूँ। आप देख कर ही डालिएगा थोड़ा थोड़ा करके। अब ये अच्छे से बाइंड हो रहा है। अब इसके हम अच्छे से लड्डू बनाते हैं, गोल गोल जो भी शेप देना चाहे। अगर आप इसे के मोदक बनाना चाहते हैं तो मोदक भी बना सकते हैं। मैं यहाँ पर लड्डू ही बना रही हूँ। आटे के लड्डू गणेश चतुर्थी पे बड़े अच्छे लगते हैं। यहाँ पर इसका प्रसाद का भोग लगाइए और देखिए इस तरह से मैंने गोल गोल शेप दे दिया। अब यहाँ पर थोड़ा सा मैंने नारियल का बुरादा लिया है, इसमें मैं इस तरह से इसको कोट कर लेती हूँ। नारियल का बुरादा के बाद इसमें देखने में बड़ा अच्छा लगते हैं ये लड्डू। इसी तरह से हम बाकी के सारे लड्डू बना लेंगे और इसी तरह से हमारे सारे लड्डू बनकर तैयार हो गए हैं। देखिए देखने में कितने अच्छे लग रहे हैं और ये इसी तरह से खाने में भी बहुत ही टेस्टी हैं। अगर आपको मेरी वीडियो थोड़ी सी भी पसंद आए तो लाइक शेयर एंड कमेंट कर दीजिए। अगर आप मेरे चैनल पर नए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो चलिए मैं आपको थोड़ा सा एक लड्डू तोड़ के दिखाती हूँ। ये खाने में बहुत ही टेस्टी लगते हैं। ड्राई फ्रूट एकदम से अलग ही मुंह में अलग लगाएंगे, वो टेस्ट अच्छा लगेगा। अगर आप चाहें तो ड्राई फ्रूट आप इसमें पीस के भी डाल सकते हैं। देखिए कितना अच्छा लग रहा है। Thank you, bye.